ओम शांति। आज दिनांक 30 जून 2022 बाबा ने महावाक्य में हम बच्चों को जो शिक्षाएँ दी, उनका मनन करेंगे। बाबा बोले, मीठे बच्चे, यहाँ के करोड़ों अरब तुम्हारे काम नहीं आने हैं, सब मिट्टी में मिल जाएगा, इसलिए तुम अब सचखंड के लिए सच्ची कमाई करो। बाबा बोले, मीठे बच्चे, यहाँ के करोड़ों अरब तुम्हारे काम नहीं आने हैं, सब मिट्टी में मिल जाएगा, इसलिए तुम अब सचखंड के लिए सच्ची कमाई करो। सत बाप, सत टीचर, सतगुरु इस संगम युग पर आते हैं भारत भूमि में। ब्रह्मा तन का आधार ले हम बच्चों को ब्राह्मण बनाकर सच्चा सच्चा गीता का ज्ञान सुनाते हैं, जिससे सचखंड की स्थापना होती है। तो बाबा कहते, अब पुरानी दुनिया का विनाश होना है, तुम्हारी वानप्रस्थ अवस्था है, अब तुम बच्चों को घर जाना है। तो घर जाने से पहले सचखंड के लिए प्रारब्ध बना लो, अर्थात ऐसा पुरुषार्थ करो जिससे सच्ची कमाई हो सके। सच्ची कमाई कराने वाला सत बाप, सत शिक्षक, सत टीचर आकर तुम बच्चों को सत श्रीमत देते हैं। उस श्रीमत पर चलो, ज्ञान को धारण करो, उसका स्वरूप बनकर सच्ची कमाई करो, क्योंकि जो कुछ आंखों से दिखता है वह अब विनाश हो जाना है, वह किसी काम का नहीं रहेगा। तो तुम्हारे काम जो आए उस चीज को कमाओ। अर्थात बाबा कहते कलयुग का विनाश सामने खड़ा है, बड़े बड़े तो अंधेरे में हैं, भल लाखों पति कदम पदमपति करोड़पति हो गए हैं। माया रावण का ऐसा पंप है जिसमें फंसते ही जा रहे हैं, ललचायमान हो रहे हैं। तो बाप समझाते हैं वह सब है झूठी कमाई, सब मिट्टी में मिल जानी है, उन्हों को हासिल कुछ भी नहीं होना है। तुम बच्चे बाप से 21 जन्मों का वर्षा लेने आए हो, सचखंड के लिए सच्ची कमाई करते हो। सबको वापस घर जाना है, वानप्रस्थ अवस्था है, सबका सदगति दाता सदगुरु बाप एक ही है। साधु सन्यासी पतितों को सबका उद्धार करने के लिए बाबा आया हुआ है। इसीलिए बाबा कहते छोटे बच्चों को भी सिखाया जाता है शिव बाबा को याद करो, बाकी जो कुछ देखा, जितने भी चित्र देखे सब उड़ा दो, एक शिव बाबा दूसरा ना कोई।
प्रश्न किया बाबा ने, किस एक बात के कारण ब्राह्मण, किस एक बात के कारण तुम ब्राह्मण देवताओं से भी ऊंच माने जाते हो? उत्तर में बाबा कहते, हम ब्राह्मण अभी सर्व की रूहानी सेवा करते हैं। हम सभी आत्माओं का मिलन परमात्मा बाप से कराते हैं। यह पब्लिक सेवा देवता नहीं करते हैं। वहां तो राजा रानी तथा प्रजा है, जो यहाँ का पुरुषार्थ किया है उसकी प्रारब्ध भोगते हैं, सेवा नहीं करते। इसलिए बाबा कहते, तुम सेवाधारी ब्राह्मण देवताओं से भी ऊंच हो। अर्थात बाबा आकर हम बच्चों को सत ज्ञान सुनाते हैं और उस ज्ञान के आधार पर सतयुग अर्थात सचखंड की स्थापना करते हैं। तो स्थापना करने के लिए रुद्र ज्ञान यज्ञ रचते हैं। यज्ञ की संभाल करने के लिए बाबा कहते ब्राह्मण चाहिए। तो मैं आता हूं ब्रह्मा द्वारा तुम सच्चे सच्चे ब्राह्मणों को एडॉप्ट करता हूं। तुम सचखंड की स्थापना में मेरे मददगार बनते हो, जिसका गायन भक्ति में शालिग्राम के रूप में होता है। शिव की संतान शालिग्राम बनते हो, ऊंचे ते ऊंचे तुम ब्राह्मण गाए जाते हो, क्योंकि ऊंचे ते ऊंचे बाप की संतान बनते हो। ऊंचे ते ऊंचे बाप से श्रीमत लेकर सचखंड की स्थापना में मदद करते हो, अनाथ को सनाथ बनाते हो। जो बच्चे बाप को नहीं जानते उन्हें बाप का परिचय देते हो। यह जो सेवा है, रूहानी सेवा तुम बच्चे ही करते हो, तुम बच्चे ही बाप से बच्चे को मिलाते हो। यह जो पब्लिक सेवा है वह देवता भी नहीं करते, कोई नहीं करता। एक बाप के साथ तुम बच्चे ही करते हो, इसीलिए तुम्हें ब्राह्मण चोटी कहा जाता है। तुम्हारा कुल देवताओं से भी ऊंच माना जाता है, क्योंकि तुम्हारी होती है चढ़ती कला, और देवता इस ज्ञान को नहीं समझते। वे कोई सेवा आदि नहीं करते। वे यहाँ का किया हुआ पुरुषार्थ वहां पर प्रारब्ध में प्राप्त करते हैं। तो तुम बच्चे ही ऐसे सेवाधारी हो जो देवताओं से ऊंच गाए जाते हो। इसीलिए बाबा कहते, तुम तो हो ही गुप्त, तुम कोई से लड़ाई लड़ने वाले नहीं हो, किसको दुख नहीं देते हो। बाबा कहते हैं, मनसा वाचा कर्मणा कोई को दुख नहीं देना। बाप कभी किसी को दुख नहीं देते, सुख धाम का मालिक बनाते हैं। तुम भी सबको सुख दो।
बाबा ने समझाया है, कोई भी कुछ भी कहे, शांत और हर्षित मुख रहना चाहिए। योग में रहकर मुस्कुराते रहना चाहिए। तुम्हारे योग बल से वह भी शांत हो जाएँगे। खास करके बाबा श्रीमत देते टीचर को कि टीचरों की चलन बहुत अच्छी चाहिए, कोई से भी घृणा ना रहे। बाबा भी कहते हैं मुझे किसी से घृणा नहीं है। बाप जानते हैं ड्रामा बना हुआ है, सब अपना पार्ट बजा रहे हैं। तो ऐसे ही तुम बच्चों को भी ड्रामा को स्मृति में रखना है। सबकी चाल चलन देखते हुए सबके प्रति शुभ भावना शुभ कामना रखना है। बाबा कहते सबका देखो खान पान कितना मलेच्छ है, जो आता है वह खा लेते हैं। लाइफ सबको प्यारी लगती है, हमको भी लाइफ प्यारी लगती है, क्योंकि हमें इस देह द्वारा बाबा से वर्षा लेना है, सतयुगी राजाई प्राप्त करना है, जिसके लिए इस देह से ही पुरुषार्थ करनी है। तो इसी देह से प्रारब्ध बनेगी, योग से हम हेल्थी बनेंगे, ज्ञान से हम वेल्दी बनेंगे। हेल्थ वेल्थ है तो बाबा कहते सब कुछ है, और सिर्फ हेल्थ वेल्थ नहीं है तो सुख भी सुख नहीं होगा, क्योंकि भल तुम्हारे पास कितने भी पैसे हैं पर हेल्थ वेल्थ नहीं है तो दुख होगा ही। तो बाबा कहते हैं कि बच्चे और सब बातों को छोड़ पढ़ाई पर ध्यान रखना, बाप की याद ना रहे, पढ़ाई में मस्त ना रहे तो समझो तुम्हारा टाइम वेस्ट हो रहा है। तुम्हारा टाइम मोस्ट वैल्यूबल है, इसलिए वेस्ट नहीं करना चाहिए। शरीर निर्वाह भल करो, बाकी फालतू ख्यालातों में टाइम नहीं गंवाना है। तुम्हारा सेकेंड सेकेंड हीरे जैसा वैल्यूबल है। बाप कहते हैं मन मना भव, बस वही टाइम फायदे का है, बाकी सब टाइम वेस्ट जाता है। तो चार्ट रखना है कि हम कितना टाइम वेस्ट करते हैं, कितना टाइम बाबा को याद करते हैं। बाबा ने मंत्र दे दिया मन मना भव, और मन मना भव है तो टाइम सफल है, और मन मना भव नहीं है, पढ़ाई में ध्यान नहीं है तो टाइम वेस्ट है। तो बाबा कहते श्रीमत पर चलना, पढ़ाई रोज पढ़ना, अच्छी रीति गुण धारण करना, किसी को दुख ना देना, सबको सुख दाता पिता से मिलाकर सुखी बनाना, खुद भी सुखी रहना, हर्षित मुख रहना, कोई कुछ भी बोले ड्रामा की भावी को जान, सदा हर्षित मुख रहना। बाप एक ही है, वही आकर सदगति करता है, सच्ची सच्ची मत देता है। तो उस बाप की श्रीमत अर्थात सच्ची सच्ची मत पर चलकर, सच्ची कमाई करके सचखंड के लिए कमाई जमा करना है। बाबा कहते, यह खेल है सुख और दुख का। गाया भी जाता है माया से हारे हार, माया से जीते जीत है। अब माया को जीत बाबा कहते, तुम बच्चे राम राज्य में जाते हो। राम सीता का राज्य त्रेता में है, सतयुग में है लक्ष्मी नारायण। वहां तो है ही आदि सनातन देवी देवता धर्म, उसको ईश्वरीय राज्य कहेंगे, जिसके लिए तुम पुरुषार्थ करते हो। तो एक राम आता है राम राज्य स्थापन करने, उसकी श्रीमत पर चलकर हम राम राज्य में जाने का पुरुषार्थ करते हैं। तो बाबा कहते हैं, बाप को कभी सर्वव्यापी नहीं कह सकते, ब्रदरहुड है। बाप एक है, तुम सब आपस में भाई भाई हो। बाप बैठ आत्मा को ही पढ़ाते हैं। बाप का फरमान है, मुझे याद करो, मैं आया हूं भक्ति का फल देने। किसको? उन बच्चों को जो शुरू से लेकर अभी तक भक्ति करते हैं। तो भक्ति का फल देने के लिए शिव बाबा आया हुआ है। देखो सोमनाथ का मंदिर कितना जबरदस्त है। तो विचार करना चाहिए कि हम कितने साहूकार थे, अब कोड़ी मिसल बन गए हैं। बाबा फिर से हमें साहूकार बना रहे हैं। वरदान दिया बाबा ने। वरदान में बाबा कहते, श्रेष्ठ मत प्रमाण, हर कर्म कर्म योगी बन करने वाले कर्म बंधन मुक्त भव। श्रेष्ठ मत प्रमाण, कर्म कर्म योगी बन करने वाले कर्म बंधन मुक्त भव। डिटेल में बाबा कहते, जो बच्चे श्रेष्ठ मत प्रमाण हर कर्म करते हुए बेहद के रूहानी नशे में रहते हैं, वह कर्म करते कर्म के बंधन में नहीं आते, न्यारे और प्यारे रहते हैं। कर्म योगी बनकर कर्म करने से उनके पास दुख की लहर आ नहीं सकती, वे सदा न्यारे और प्यारे रहते हैं। अर्थात दुख की लहर से मुक्त होने के लिए, कर्म बंधनों से मुक्त होने के लिए बाबा कहते रूहानी नशे में रहो, अर्थात आत्म अभिमानी होकर रहना है, सदा कर्म करते एक बाप की स्मृति रखना है। सदा यही स्मृति रहे कि करावन हार बाप करा रहा है, हम निमित्त होकर कर रहे हैं, तो यही स्मृति बाबा कहते न्यारा और प्यारा बना देती है। और जो बच्चे न्यारे और प्यारे रूहानी नशे में रहते हैं, उन्हें कोई भी कर्म का बंधन अपनी ओर आकर्षित नहीं कर सकता। वे कर्म बंधन में नहीं फंसते, सदा दुख की लहर से मुक्त, सुखी, न्यारे और प्यारे रहते हैं। कोई भी कर्म का बंधन उन्हें अपनी ओर खींच नहीं सकता, सदा मालिक हो कर्म कराते हैं, इसलिए कर्म बंधन स्थिति का बाबा कहते सदा मालिक होकर कर्म करते हैं। अर्थात मैं आत्मा हूँ, इन कर्मेंद्रियों द्वारा कर्म कर रही हूँ, इस स्मृति से कर्म करते हैं। तो बाबा कहते कर्म बंधन से मुक्त स्थिति का अनुभव होता है। एक बाप की स्मृति में रहकर कर्म करते हैं तो कर्म भी श्रेष्ठ होता है। तो ऐसी आत्माएं सदा खुश रहती हैं, दूसरों को भी खुशी देती हैं। स्लोगन में बाबा कहते अनुभवों की अथॉरिटी बनो तो कभी धोखा नहीं खाएंगे। अनुभवों की अथॉरिटी बनो तो कभी धोखा नहीं खाएंगे। अर्थात बाबा आता है, हम बच्चों को अष्ट शक्तियां प्रदान करता है, सर्वगुण प्रदान करता है, ज्ञान रत्न देता है। तो उन ज्ञान रत्नों का प्रयोग करना, उन गुणों को अपने स्वरूप में लाकर प्रत्यक्ष करना और शक्तियों का प्रयोग हर परिस्थिति पर करना। तो जितना जितना हम बाबा से प्राप्त हुई खजानों का प्रयोग करते हैं, उतना अनुभवी मूर्त बनते हैं और माया का कैसा भी रूप हो हमें धोखा नहीं दे पाता। तो इसीलिए बाबा कहते अनुभवों की अथॉरिटी बनो, अर्थात ऐसे मालिकपन की सीट पर सेट हो जाओ कि कोई भी शक्ति, कोई भी गुण, कोई भी ज्ञान रत्न हमें जैसे आवश्यकता हो हमारे सामने हाजिर हो जाए और हम उसका प्रयोग कर धोखे को हरा दें, धोखे से मुक्त रहें। यही बाप दादा की श्रीमत है। अच्छा, ओम शांति।